हेलो दोस्तो, स्वागत है हमारा नोटिफिकेशन चैनल में आपका यदि चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजए बीइंग बैंकर विट बैल आइकॉन आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे न्यूक्लियर पावर कॉर्परेशन आफ इंडिया की वैकेंसी जो की काफी अच्छी अपोचनिटी है अलग-अलग वैकेंसी निकली है और इसमें टोटल 107 वैकेंसी हैं अलग-अलग पोच्टों के लिए फॉर्म जो भरने शुरू होंगे वो आपके भरने शुरू होने वाले हैं 17.10.2019 सुबह 10 बजे से और लाश्ट डेट उसकी है 6.11.2019 रात के 12 बजे तक ये डेट नोट डाउन कर लिजी आप ये जो फॉर्म है ये अलग-अलग पोच्टों के लिए हैं फर्स्ट वन है आपका नर्स ए फीमेल की दो वैकेंसी है टूटल मेल की दो वैकेंसी है पैथलोजी लेब टेकनीशियन की एक वैकेंसी है फर्मसिस्ट की चार वैकेंसी है X-ray technician की 1 vacancy है Operation theater assistant की 1 vacancy है Assistant grade 1 HR level की 8 vacancy है Assistant grade 1 F&A 11 vacancy है Assistant grade 1 11 vacancy है Steno grade 1 24 vacancy है Driver come pump operator come fireman की 8 vacancy है ऐसे करके total 107 vacancy है जिसके लिए आप firm fill कर सकते हैं eligibility देखिए age limit देखिए pay scale देखिए then हम qualification देखेंगे 1st and 2nd post जो है nurse और pathology lab technician की 18 to 30 इसकी age limit है nurse की pay scale 44,900 है 7th pay commission के माध्यम से आपको pay scale रहेगी pathology lab technician की age limit 18-30 है 35,400 इसकी salary रहेगी pharmacist की 18-25 age limit salary 29,200 X-ray technician की 18-25 25,500 salary operation trader assistant की 18-25 age limit 21,700 salary assistant grade 1 की सभी पोस्ट और steno grade 1 की पोस्ट के लिए 21-28 age limit salary 25,500 driver कम pump operator कम fireman की 18-25 age limit 21,700 पे scale इसके लावा जो facilities मिलती है एपलाई करने के लिए common government rule regulation के साबसे age relaxation वो भी मिलेगी form जो है वो आप form फिल कर सकते हैं इस website में जाकर www.npcilcarwers.co.in npcilcarriers.co.in में आप विजिट करके जो की link हम आपको नीचे देंगे description में आप उसमें भी click करके form भरना शुरू कर सकते हैं 17.10.2019 सुबह 10 बजे के बाद last date 6.11.2019 राद के 12 बजे तक है तो इसका form आपको फिल करना चाहिएगी नहीं आप vacancy देखके decide कर सकते हैं ok friends good day good luck